सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video mein मैं आपको बताने वाला हूं कि Whatsapp community में नया admin kaise banaye. अगर आपने कोई कम्युनिटी क्रिएट किया है व्हाट्सएप पर और आप उसमें एक से ज़्यादा admin बनाना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि Whatsapp community में किसी और को admin kaise banate हैं। बहुत ही ईजी प्रोसेस है, तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप ऐप को ओपन करना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको आपकी Whatsapp community शो हो जाएगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है, या फिर यहाँ पर आपको कोने में Whatsapp community का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आपकी Whatsapp community आ जाएगी, तो आप अपने Whatsapp community पर पहले क्लिक कीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको सारे ग्रुप्स दिख जाएंगे जो भी आपके कम्युनिटी में हैं। तो इस कम्युनिटी में अगर आप अपने सिवा किसी और को admin बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको तीन डॉट पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कम्युनिटी इन्फो, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। कम्युनिटी इन्फो में आने के बाद अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको सारे मेंबर्स मिल जाएंगे जो आपकी Whatsapp community में ऐड हैं। तो इनमें से आप जिसको भी अपने कम्युनिटी का admin बनाना चाहते हैं उस पर आपको ऐसे होल्ड करके रखना है, कुछ सेकंड के लिए दबा कर रखिए। फिर यहाँ पर कुछ इस प्रकार का पॉपअप ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मेक admin, तो अगर आप इसको admin बनाना चाहते हैं तो यहाँ मेक admin पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके करेंगे तो उस अकाउंट के सामने कम्युनिटी admin लिखा हुआ आ जाएगा और आपने यानी कि जिसने भी इस कम्युनिटी को बनाया होगा उसके अकाउंट के सामने कम्युनिटी क्रिएटर लिखा हुआ आएगा। तो जिसने कम्युनिटी बनाया है वो admin तो है ही, लेकिन वो कम्युनिटी का क्रिएटर भी है और उसके साथ साथ आप चाहें तो और भी लोगों को admin बना सकते हैं। आप जिसको जिसको admin बनाते हैं वो आपकी कम्युनिटी में अनाउंसमेंट कर सकता है, आपकी कम्युनिटी में फ़ोटो, वीडियो या मैसेज सेंड कर सकता है। एक प्रकार से वो भी कम्युनिटी का मालिक बन जाता है। तो इस प्रकार से आप अपने Whatsapp community का नया admin बना सकते हैं। अगर आपको इसको हटाना है admin से तो आप इस अकाउंट पर फिर से होल्ड करके रखिए। फिर यहाँ पर आ जाएगा डिसमिस एज admin, आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब ये अकाउंट admin से हट जाएगा। तो बहुत ही ईजी है Whatsapp community में admin बनाना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।